नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। तो जिसका सभी को इंतजार था, यूपीपी साठ हजार कांस्टेबल की भर्ती, मतलब कहा जाए प्रदेश की सबसे बड़ी भर्ती अगर कांस्टेबल की है तो यहाँ पे, और ऑल ओवर अगर इंडिया में हम बात करें तो वहां पर भी यूपी सरकार ने सबसे बड़ी भर्ती कांस्टेबल की निकाली है, साठ हजार भर्ती निकाली है। तो इसके लिए क्या क्या चाहिए आपको, शैक्षिक अर्हता क्या चाहिए, Education क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, फिजिकल फिटनेस क्या चाहिए आपका, और एग्जामिनेशन में आपसे क्या क्या पूछा जाएगा और आपको कैसे तैयारी करनी है, और Pariksha Plus टीम आपको इस एग्जाम के प्रिपरेशन में क्या हेल्प कर रही है। तो सबसे पहले तो ये जान लो कि Pariksha Plus टीम पूरा ये कोर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे रही है। जितने भी बच्चे चैनल पे नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो, और जिन्हें भी कांस्टेबल बनना है, वर्दी पहनना है इस बार, अपने जान पहचान मामा चाचा फूफा जिसके भी सभी अपने भाइयों को शेयर कर दीजिए, सबको शेयर कर दीजिए, इस बार आप पुलिस जरूर बन जाइए, ठीक है। तो क्या चाहिए आपको फॉर्म फिल करने के लिए, तो ये ध्यान रखिएगा। सबसे पहले Education की बात करें तो इसमें आपको सिर्फ बारह पास होना चाहिए। अगर बारह पास नहीं है तो इक्विवेलेंट, मतलब अगर आप डिप्लोमा किए हो इसके तो वो भी आपका चलेगा। ट्वेल्थ पे पास होना चाहिए। Age क्या होना चाहिए, अब बच्चों की बात है कि यहाँ पर सर रिलैक्सेशन मिलेगा कि नहीं, इतने दिनों बाद भर्ती आ रही है, तो वो तो आयोग करेगा कि वो देता है या नहीं देता है। लेकिन अगर आप इस एज क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं, अगर जो मेल कैंडिडेट हैं अठारह से बाईस साल के बच्चे जो हैं वो तो एकदम लग ही जाइए, बाकी रिलैक्सेशन की बात नोटिफिकेशन में क्लियर होगी। और जो फीमेल कैंडिडेट है अठारह से पच्चीस चाहिए उनके लिए, हाँ ओबीसी, एससी और एसटी सबके लिए यहाँ पर पांच साल का रिलैक्सेशन मिलता है। तो आप जोड़ लीजिएगा बाईस पांच सत्ताईस पर आप पहुंच जाओगे। और महिलाएं जो हैं आपकी यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा। अब आगे हम बात करें फिजिकल क्या चाहिए आपको, फिजिकल फिटनेस भी कुछ चाहिए, ऊंची कूद उद बिहार की तरह तो नहीं होता है, गोला फेंक कुछ भी नहीं होता है यहाँ पर उत्तर प्रदेश में, सिर्फ पल सा आपका एक हाइट होना चाहिए और रनिंग होता है, ठीक है। हाइट में क्या चाहिए कि अगर जनरल ओबीसी और एससी का कैंडिडेट है, आप एज ए मेल कैंडिडेट हैं तो उनके लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर हाइट चाहिए। फीमेल कैंडिडेट है एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट चाहिए। अगर एसटी, एसटी के लिए थोड़ा अलग होता है मापदंड, एक सौ साठ सेंटीमीटर मेल में और फीमेल में एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर की हाइट चाहिए। तो ऑलमोस्ट जो लोग ये हाइट रखते हैं एकदम तैयारी में जुट जाइए, लेट नहीं करना है, क्योंकि ग्यारह फरवरी को आपका एग्जाम डेट घोषित हो चुका है। अब चेस्ट की बात करें अगर हम आप लोगों से कि चेस्ट क्या होगा, इसमें सीने का फुलाव थोड़ा सा आपसे मांगता है, तो सीना कितना होना चाहिए, तो सभी लोग जिनका नहीं है, थोड़ा कम हो रहा है, तो मेहनत करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है, थोड़ा पुशअप पुशअप लगाइए। तो यहां पर जनरल, ओ बी सी और एस सी के मेल कैंडिडेट के लिए, फीमेल के लिए चेस्ट का फुलाव नहीं चाहिए, ध्यान रखिएगा। यहाँ मेल कैंडिडेट के लिए उन्यासी बिना फुलाए और फुलाने के बाद चौरासी होना चाहिए। आपका वैसे भी चौरासी है तो उसका मतलब नहीं है, आपका फुलाने के बाद पांच सेंटीमीटर फूलना चाहिए आपका सीना। यहाँ पर मैंने इसीलिए लिख दिया है कि पांच सेंटीमीटर फुला होना चाहिए आपके सीने में, चाहे कितना भी हो, ठीक है। तो मिनिमम उन्यासी, फुलाने के बाद चौरासी, और एस टी के लिए सतहत्तर से बयासी होना चाहिए। तो ये चेस्ट वाला आपसे मांगा गया है, ये ध्यान रखिएगा। अब आते हैं हम थोड़ा सा रनिंग की बात कर लें, जो आपका बाद में होगा। सबसे फेज जो एग्जाम होगा वो मैं बता दूंगा कि पहले क्या, पहले आपका एग्जामिनेशन होगा। एग्जाम होने के बाद जब आप शॉर्टलिस्ट किए जाओगे तो आपको रनिंग के लिए बुलाया जाएगा, फिर आपकी रनिंग के साथ ही डी वी पी एस टी होती है, ध्यान रखिएगा। यहां पर मेल कैंडिडेट के लिए चार पॉइंट आठ किलोमीटर दौड़ना है पच्चीस मिनट में, बहुत बड़ा टास्क नहीं है, आप थोड़ा सा दौड़ लगाते होंगे, जाहिर सी बात है आप लोगों को इंतजार था इस भर्ती की, तो आप लोग दौड़ तो लगा ही रहे होंगे। तो इतना चार पॉइंट आठ किलोमीटर पच्चीस मिनट में दौड़ना है और फीमेल को दो पॉइंट चार किलोमीटर चौदह मिनट में दौड़ना है। अब रही बात, अगर ये सब कुछ आपके पास तैयार है तो रिटन एग्जाम क्या होता है इसका और वो कैसे हम तैयार करें, तो उसके लिए परीक्षा प्लस टीम है, उसके लिए एकदम मत सोचिए। एग्जाम पैटर्न में जी के के आपके अड़तीस क्वेश्चन होंगे, हर एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा, छिहत्तर नंबर का आपका होगा। अब बहुत ही आसान तरीके से आपको पूरी परीक्षा प्लस टीम इस जीके को पढ़ाएगी। इसमें जितना पॉइंट टू सिलेबस जो दिया ना, क्योंकि उत्तर प्रदेश में जो भी भर्ती हो रही है जितना सिलेबस में दिया गया है वैसे ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं। तो सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरी पढ़ाई आपकी कराई जाएगी, इसके मॉक कराए जाएंगे लगातार, पूरे जितने भी समय मिले आपको रोज एक मॉक कराया जाएगा आपको। हिंदी में सैंतीस क्वेश्चन आपके आएंगे चौहत्तर मार्क्स के। अब देखो रीजनिंग का वेटेज यहां पर थोड़ा सा ज्यादा है। मैथ देख रहे हो, कहते हैं बच्चे सर मेरा मैथ नहीं सही है, अरे मैथ नहीं सही है तभी भी खुश रहो, मैथ नहीं सही है। यहां पर मैथ के क्वेश्चन मुश्किल से सत्रह से अट्ठारह क्वेश्चन होंगे, ठीक है, यहां से ये ध्यान रखिएगा। बाकी यहां पर भी रीजनिंग होगा, मैथ के साथ भी रीजनिंग होगा, तो टोटल मिला के अड़तीस क्वेश्चन है, तो हाफ हाफ होंगे, ये ध्यान रखिएगा छिहत्तरवां। बाकी यहां पर देखो रीजनिंग है और मेंटल एप्टीट्यूड है, ये पूरे मेंटल एप्टीट्यूड मानसिक अभिरुचि, ये आपको परीक्षा प्लस टीम इसके कंटेंट देंगी। मतलब आपको ऐसा रहता है कि सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन होता है, ऐसा हो जाएगा तो क्या, क्या होगा, वो सब चीजें होंगी, वो आपको रमन सर एकदम बहुत विधिवत तरीके से पढ़ाएंगे, क्वेश्चन भी दिखाएंगे कि कैसे एस आई और ए एस आई में अभी इधर जो रिसेंट पिछला बार पेपर हुआ था उनमें कैसे प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। वैसे तो एजेंसी आपकी नई है, लेकिन क्वेश्चन वो पिछला जरूर देखती है कि कैसे सिलेबस के अकॉर्डिंग पेपर बनाना है।
तो ये ध्यान रखिएगा। तो टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, तीन सौ मार्क्स होगा, लेकिन इसमें निगेटिव मार्किंग होती है, ये ध्यान रखिएगा। और कोई सब्जेक्टिव कट ऑफ नहीं होता है एस आई ओएसआई की तरह, ये ध्यान रखिएगा। तो यहां पर पॉइंट टू फाइव का निगेटिव मार्किंग होगा, ये ध्यान रखिए, तीन सौ मार्क्स का होगा। अब आते हैं यहां पर Salary कितनी मिलेगी, आखिर हम कांस्टेबल बनेंगे तो Salary की अगर हम बात करें, हम कुछ नहीं जोड़ रहे हैं, अगर हम आपकी बेसिक की बात कर लें और सिर्फ डी ए इस समय गवर्नमेंट का छियालीस परसेंट लग गया होगा, तो ऑलमोस्ट ये मान के चलो कि बत्तीस के से आसपास आपको Salary स्टार्टिंग में मिलेगी, ठीक है, बत्तीस के के आसपास आपको Salary मिलेगी। तो ठीक ठाक आपकी Salary भी है। तो जिन्हें भी तैयारी करना है एकदम लग जाइए। Pariksha Plus टीम इस कोर्स को एकदम निःशुल्क चला रही है, एकदम निःशुल्क। अभी जो ये आप देख रहे हो हमारे पास ये वर्दी बैच के नाम से है, ऐसे ही कांस्टेबल का बैच हम ले आएंगे, यही बैच आपको फ्री कर दिया जाएगा। जो ये फोर नाइन नाइन का है ये बैच टोटली आपका फ्री हो जाएगा, कोई भी पैसा आपको नहीं देना। जो भी चीजें जिसको एकदम थ्योरी पढ़ना है वहां से थ्योरी पढ़ सकता है, उसकी पी डी एफ सब कुछ ले सकता है। और साथ ही साथ हम पर डे बेसिस पर आपके यहां पर यूट्यूब चैनल पे, तो सबसे पहले तो यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लो। यूट्यूब चैनल पर पर डे आपके पर डे जो होगा वो चार घंटे का मॉक टेस्ट होगा, चार घंटे का मॉक टेस्ट पूरा एकदम, ऐसा मॉक टेस्ट नहीं कि सिर्फ क्वेश्चन बताया गया आंसर बताया गया, ऐसा मॉक टेस्ट होगा कि उसके हर एक ऑप्शन, जितने भी आपके क्वेश्चन के ऑप्शन होंगे विधिवत उसको एक्सप्लेन किया जाएगा, ताकि आप इसी के माध्यम से पूरी एक महीने में तैयारी कर लें, ठीक है। तो जितने भी लोग चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ Pariksha Plus ऐप क्या करिए, Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। आप कहां से, प्ले स्टोर से ऐप इंस्टॉल कर लिए, एकदम निःशुल्क तैयारी आपके एकदम बेहतरीन तरीके से होगी, पूरे जबरदस्त टीम एनर्जी के साथ जुड़ेगी, आप लोग भी पूरी एनर्जी के साथ जुड़िएगा। कोई दिक्कत कोई समस्या हो आपको क्वालिफिकेशन से रिलेटेड तो आप वीडियो में जरूर कमेंट करिएगा, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके समस्याओं का समाधान किया जाए। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, जबरदस्त रहिए।